बच्चों अब उदारेंट 5 की तरफ देखिए उदारेंट 5 में हमें दिया हुआ है कि A, B, C, D एक सबनांदर शत्रवुज है A, C और B, D उसके विकर्ण है और O उन दोनों विकर्णों का गटान बिंदू है बस समनांतर शत्रवुज है और O की माप दी गई है 3 cm और B, O की माप दी गई है 4 cm यह जानकरिया हमें दी गई है और हमसे पूछा गया है कि O, C, O, D, A, C, B, D और B, D के लंबाईयां कितनी है यह हमसे पूछा गया है देखे बहुत ही आसान सवाल है आपके लिए यह बहुत ही आसानी साफिसे हल कर सकते है बस समनांतर शत्रवुज की गुणों को याद कीजिए और के विकर्णों के बारे में अभी तक आपने जो पढ़ा वो याद कर है यानि कि A, C का मत बिन्दू O है और उसी तरह से O, B, D का भी मत बिन्दू है यानि A, O बराबर O, C होगा A, O बराबर O, C और चोंकि A, O कमान दिया हुआ है 3 सेंटी मीटर तो आप लेक सकते हैं O, C कमान भी होगा 3 सेंटी मीटर ये तो आपका एक हल हुआ उसका बद O, D की बात हम करें O, D, B इस विकर्ण B, D का आदा हिस्सा है तो आपको पता है कि चोंकि O, B, D का मत बिन्दू है इसलिए O, B बराबर O, D होगा तो आप ये भी लिख सकते हैं कि O, B, बराबर O, D और O, B कमान आपको दिया हुआ है 4 सें सेंटी मीटर होगा अब आप देखिए तीसरी चीच एस पुरे विकर्ण की बात पूछ रहा है तो आप लिख सकते हैं कि A, C बराबर O, A, D, O, C O, A, D, O, C, O, A कमान आपने निकाला आपको दिया हुआ 3 सेंटी मीटर और O, C कमान आपने निकाल लिया 3 सेंटी मीटर ये बराबर हो जाएगा 3 सेंटी मीटर धन 3 सेंटी मीटर ये बराबर हो गया 6 सेंटी मीटर तो आपके तीसरी जानकारी भी आपने ढूंड ली कि A, C के भीजी बराबर कि ओबी प्लस ओडी या बुसे दी ओ प्लस ओडी खह सकते हैं यह दोनों रहका खंडू का आपको लिखना है यह वह बीदी जो पूरी लंबाई है वो दी या किसी नुपेशच अप लिख ले इसे ओबी प्लस ओडी और ऊभीillo कमान देखिए, आपको दिया हुआ है 4 al cm, तो आप इसके जीह पर लिख सकते हैं 4 cm, और अगे thirdod command Od command आपने निकाला है 4 cm तो यहां भी आप लिखिये, 4 cm यह बराबर हो गया 8 cm तो आपने देखा कि बीडी कभी मान आपने निकाल लिया, पुरी बीडी के लंबाई 8 cm होगी, यह आपके बीडी आपने ढूंड लिया, एसी के लंबाई 6 cm होगी, यह भी आपने ढूंड लिया, एसी माने पुरा विकर्ण 6 cm, और जो बचा हो हिस्सा था, ओसी, यह आपने द प्राग कर ली और यह आपका उदारन पांच हल होता है